हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम, जय श्री महाकाल। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करती हूँ ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। देखिए आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ईश्वर का जरूरी संदेश आपके लिए कैसा है, आने वाला समय आपके लिए कैसा है, क्या कहना चाह रहे हैं ईश्वर आपसे। तो आने वाले समय में होने वाली गलतियों को हमें पहले से समझना होगा, जानना होगा। तो चलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। वीडियो की शुरुआत करेंगे दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें, लाइक करें, कमेंट सेक्शन में राधे राधे ज़रूर लिखें। स्क्रीन पर देखिए आपको तीन बटरफ्लाई दिखाई दे रही होगी, तीन तितलियाँ, नंबर वन, नंबर टू और नंबर थ्री। इन तीनों में से कोई एक चूज़ कर लीजिए। उसके बाद अपने ईश्वर से प्रार्थना करिए कि आखिर हमारे आने वाले समय के लिए आप हमें क्या संदेश देना चाहते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हमें सही और महत्वपूर्ण जानकारी की प्राप्ति हो सके। और हमारी भी कोशिश रहेगी दोस्तों कि इस वीडियो के माध्यम से हम आपकी ज़िंदगी में एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार कर सके। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, अंत तक जरूर देखें, पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। जल्दी से एक बटरफ्लाई चूज़ कर लें। पहले नंबर की बटरफ्लाई जिस किसने भी चूज़ करी, देख लेते हैं ईश्वर की तरफ से क्या संकेत मिला है। Tarot कार्ड आपको क्या बताना चाहते हैं आने वाले समय के लिए। सबसे पहले तो तनाव लेने से बचे, बिल्कुल भी तनाव ना ले। आप जितना अधिक समय सवालों के जवाब ढूंढने में लगाएंगे उतना ही मानसिक तनाव आपका बढ़ता जाएगा। अगर आपके माइंड में कोई डाउट्स है तो उसे क्लियर करने के लिए आप किसी अपने मित्र से बोलिए, अपने क्लोज फ्रेंड से, क्लोज रिलेटिव से, अपने पेरेंट्स से, अपने भाई बहन, जिसको भी आप मानते हो उनसे तुरंत बोल दीजिए, क्योंकि खुद अगर आप सवाल के जवाब ढूंढने में लगे रहेंगे तो समय ही भी खराब होगा और मानसिक तनाव भी बढ़ेगा। वर्तमान से संबंधित बातों पर ध्यान रखना होगा। जिन बातों से संबंधित स्पष्टता भी महसूस नहीं हो रही है उनके बारे में दूरदृष्टि रख कर योजना बनाना ठीक नहीं रहेगा। यानी कि देखिए, अगर आप शेयर मार्केट का कार्य कर रहे हो और आपको शेयर के बारे में कुछ मालूम ही नहीं है, तब भी आप उसमें इन्वेस्टमेंट प्लान कर रहे हैं, उसमें पैसा लगा रहे हैं, लॉन्ग टर्म की सोच रहे हैं, तो जब तक किसी चीज़ के बारे में हमको स्पष्ट जानकारी ना हो उसके बारे में ज़्यादा सोच विचार नहीं करेंगे। अचानक से कोई पॉजिटिव घटना आपके साथ घटित होती हुई नजर आएगी। जिस बात का आपको कई दिनों से इंतज़ार था वो अचानक से आगे बढ़ने लगेगी। मानसिक समाधान और सुख शांति भी घर में बनी रहेगी। थोड़ा सा समय एकांत में बिताने की कोशिश करें, जिससे जो पॉजिटिव ऊर्जा है, जो सकारात्मक ऊर्जा है, वो और बढ़ सकती है।
काम की जगह के लोगों से प्राप्त हो रहे सुझावों पर विचार जरूर करें, आपकी समस्या का हल आपको प्राप्त हो सकता है। पार्टनर के साथ बिताया हुआ समय आनंद देगा। पार्टनर के बारे में और बातें जान पाना भी आपके लिए संभव होगा। आपकी जिद और महत्वाकांक्षा को महत्व देने की वजह से आपके अंदर अहंकार बढ़ सकता है। इस कारण महत्वपूर्ण लोगों के साथ संबंध भी आपके खराब हो सकते हैं। तो किसी भी व्यक्ति के साथ संवाद बनाने से पहले अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखना बेहद ज़रूरी है। किसी भी चिंता को अपने ऊपर हावी ना होने दे। अगर कोई टारगेट पूरा करना है तो उसके लिए आपको कॉन्सेंट्रेट बनाना होगा, एकाग्रता बनानी होगी, आपका टारगेट ज़रूर पूरा होगा और बहुत अच्छा समय है, बस इस समय का सदुपयोग करना आपको आना चाहिए। सेकंड नंबर की बात करें, सेकंड नंबर की बटरफ्लाई जिस किसी ने भी चूज़ करी है, देख लेते हैं ईश्वर ने क्या संकेत देना चाहते हैं, Tarot कार्ड क्या बता रहे हैं। अपने अंदर के संयम को बढ़ाने की कोशिश करें, साथ में एकाग्रता के साथ काम करना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां आपको सौंपी जाएगी, इसके लिए आप अभी से तैयार रहें। बेचैनी आपके काम में बाधा डालेगी। काम से संबंधित बातों का तनाव बढ़ता हुआ नजर आएगा, इसीलिए काम से थोड़ा ब्रेक लेकर नई ऊर्जा बनाएं, उसके बाद फिर से काम की शुरुआत करें। अभी के समय में जो पार्टनर के साथ दूरियां महसूस हो रही है, उस कारण आप एक दूसरे का महत्व नहीं समझ पा रहे हैं, तो एक दूसरे की इम्पोर्टेंस समझें, उसके बाद आपके अंदर प्रेम जागृत होगा। बेचैनी की वजह से आप खुद का नुकसान कर बैठेंगे। जो लोग आपसे जुड़े हैं उनको भावनात्मक ठेस पहुंच सकती है। केवल भावनाओं को महत्व देने की वजह से आपके द्वारा लिया गया निर्णय गलत साबित हो सकता है। जब तक आप स्पष्ट रूप से चर्चा नहीं करेंगे तब तक समस्या का हल प्राप्त नहीं होगा। करियर से संबंधित बातें प्रगति की ओर बढ़ रही है। किसी भी बात की वजह से करियर को नज़रअंदाज बिल्कुल ना करें। परिवार के किसी व्यक्ति का साथ आपको प्राप्त होगा, जिससे सकारात्मकता महसूस होने लगेगी। व्यक्तिगत जीवन को बेहतरीन बनाने का प्रयास आपको करना होगा। अपनी मानसिक अवस्था और सेहत से संबंधित बातों के लिए सतर्कता भी रखें। काम की जगह अपने जो स्थान प्राप्त किया उसे बनाए रखने की कोशिश करें। नकारात्मक बातों को दूर करने की जो कोशिश है आपकी वो सफल हो रही है। जो अवसर आपको प्राप्त हो रहे हैं उन्हें नई ऊर्जा के साथ अपनाने की कोशिश करें। जीवन में उत्साह बढ़ता हुआ नजर आएगा। परिवार के जिन लोगों से आपको दुख प्राप्त हुआ है, ऐसे लोगों के लिए कटुता कम हो सकती है।
व्यापार क्षेत्र में जिन लोगों को नुकसान हुआ है उन्हें बेहतरीन अवसर प्राप्त हो सकते हैं। तो फिलहाल अधिक से अधिक फायदा उठाने की कोशिश करें और हर परिस्थिति में पार्टनर का साथ देते रहेंगे तो आपको खुश रखने की कोशिश भी उनके द्वारा की जाएगी। यानी कि दोस्तों कुल मिलाकर हम आपको यही कहना चाहते हैं कि जो आपका आने वाला समय है वो आप ही के हाथों लिखा जाएगा, आप ही के हाथों बदला जाएगा। आपको अपनी सोच को सकारात्मक रखना है, धैर्य बनाए रखना है, संयम बनाए रखना है, गुस्सा और आवेश में नहीं कोई भी निर्णय लेने से बचना है। साथ ही रिश्तेदारों की इम्पोर्टेंस समझनी है, अपने पार्टनर की इम्पोर्टेंस समझनी है, एक दूसरे को समझना है, गलतफहमियां जो आपके साथ हो रही हैं उन गलतफहमियों को दूर करने का प्रयास करना है, विवाद से दूर रहना है। अगर आपके साथ कोई विवाद करने की कोशिश भी करे तो वहाँ से तुरंत हट जाए। इस समय का आनंद ले, वर्तमान में जिए, संयम का रखें और सभी समय का सदुपयोग करें। जितना आप समय का सदुपयोग करेंगे, जितना आप खुद को समझेंगे, आत्म अवलोकन करेंगे, उतना अपनी ज़िंदगी से सवालों के जवाब जो ढूंढने आप निकले थे वो आपको मिलते जाएंगे। इसलिए दोस्तों अवलोकन करें अपने समय का, अपने आप को समझें कि क्या हम गलत करने जा रहे हैं। सब कुछ अच्छा होगा और सब कुछ अच्छा होने भी वाला है। बहुत बेहतरीन समय आपका, इस समय का सदुपयोग करें, समय को समझे। इसी के साथ इस समय आपके लिए बहुत कुछ लेकर आएगा। थर्ड नंबर की बात करें, थर्ड नंबर की बटरफ्लाई जिस किसी ने भी चूज करी है, देख लेते हैं ईश्वर की तरफ से क्या संकेत आने वाले समय के लिए आपको मिले, Tarot कार्ड क्या कह रहे हैं। पैसों से संबंधित व्यवहार की वजह से आपको थोड़ा सा नुकसान उठाना पड़ सकता है। जरूरी बात की चर्चा स्पष्ट रूप से करनी होगी। दस्तावेज कोई संभाल कर रखे ताकि भविष्य में किसी प्रकार की गलतफहमी को दूर किया जा सके। बैंकिंग क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों को अपने टारगेट को पूरा करने के लिए अन्य लोगों की सहायता लेनी पड़ सकती है। तीसरे व्यक्ति के हस्तक्षेप से पार्टनर के लिए गलतफहमी उत्पन्न होगी, इसीलिए किसी भी व्यक्ति, तीसरे व्यक्ति को अपने रिलेशन के बीच में बिल्कुल ना बोलने दें। किसी भी व्यक्ति पर विश्वास रखने से पहले उस व्यक्ति को ठीक से परखना सीखें। जिन लोगों के कारण जीवन में आपने बुरे अनुभव प्राप्त किए हैं, जिन लोगों ने आपके साथ बुरा करा और उनसे काफ़ी कुछ सीखा है अपने, ऐसे लोग फिर से आपके जीवन में आने की कोशिश करेंगे तो इन लोगों का विशेष ध्यान रखें, सतर्क रहें, धोखा देने वालों से सतर्क रहें, विश्वासघात करने वालों से सतर्क रहें। देखिए, विवाह संबंधी जो प्रपोजल आपको प्राप्त हो रहे हैं उन पर एक बार विचार जरूर कर लें। अगर किसी रिलेशन में हैं, अभी किसी के साथ आप शादी के बारे में सोच रहे हैं तो एक बार उस पर विचार विमर्श जरूर करें। दिन आपके सकारात्मक रहेंगे। काम का तनाव कम होने से व्यक्तिगत जीवन पर आप ध्यान दे पाएंगे। पुराने मित्रों के साथ हुई मुलाकात के कारण आपको प्रसन्नता होगी और मित्रों के जरिए ही काम संबंधित अवसर प्राप्त होने की भी संभावनाएं बन रही है। करियर से संबंधित अपने स्किल्स को बेहतरीन बनाने के लिए अनुभवी व्यक्ति का आप साथ देंगे। हर परिस्थिति में केवल विचार करने और काम ना करने की वजह से आप समस्या से बाहर नहीं निकल पाएंगे। अपने विचारों को नियंत्रण में लाएं और परिस्थिति जैसी है वैसी ही उसे अपनाने की कोशिश करें। खुद के लिए आप नकारात्मक विचार समस्या आपकी बढ़ा देंगे। किसी भी हालत में अपना हौसला खोने ना दे। कोई भी कंडीशन हो, अपने आप को सकारात्मक बनाने की कोशिश करें, पॉजिटिव रखने की कोशिश करें। ये नेगेटिविटी आपके लिए दिक्कत खड़ी कर सकती है, आपको परेशान कर सकती है। विद्यार्थियों को करियर से संबंधित लिए गए निर्णय की वजह से पछतावा हो सकता है। पार्टनर के द्वारा किसी भी प्रकार का जवाब प्राप्त ना होने की वजह से रिलेशनशिप से संबंधित प्रश्न आपके दिमाग में खटखटाएंगे और तनाव पैदा करेंगे। काम की गति भले ही धीमी नजर आ रही है, लेकिन हर एक काम दिए गए समय से पहले आपका पूर्ण होगा। व्यक्तिगत जीवन के टारगेट पर ध्यान देना होगा। जो लोग आपके काम में बाधा डालने की कोशिश कर रहे हैं या आपके अच्छे मित्र होने का दिखावा कर रहे हैं, ऐसे लोगों की परख करने के लिए ये समय बड़ा बेहतरीन है। मीडिया क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों को काम नए तरीके से करना होगा, तभी ये प्रतिस्पर्धी से अलग दिख पाएंगे। रिलेशनशिप में बढ़ती हुई कटुता के कारण उसे तोड़ने का निर्णय आपके द्वारा लिया जा सकता है, जो कि गलत रहेगा। रिलेशन को तोड़ना उसका हल नहीं है। आपको रिलेशन में जो मिसअंडरस्टैंडिंग किसी तीसरे व्यक्ति के द्वारा हो रही है उसे क्लियर करिए। कभी भी अपने रिलेशन में किसी और को बोलने का अधिकार बिल्कुल ना दे। आप और आपका पार्टनर जो भी है मिलकर बैठकर शांत दिमाग से एक दूसरे को समझे, एक दूसरे की गलतियां गिनाए नहीं बल्कि एक दूसरे की गलतियों को अपनाते हुए एक नई शुरुआत करके आगे बढ़े। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, पसंद आई हो लाइक करें, साथ ही कमेंट सेक्शन में जय माता दी के जयकारे लगा दें। चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।